Guys welcome back to Vikram tutorial. आज लेके आए हैं biology के अंदर प्रदूषण का चैप्टर। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को पहला क्वेश्चन के साथ। वायु का मुख्य प्रदूषक है, तो वायु का मुख्य प्रदूषक है सीओ यानी कार्बन मोनोऑक्साइड। ग्रीन हाउस प्रभाव किस गैस के एकत्र होने से होगा? तो होगा कार्बन डाइऑक्साइड CO2। अम्ल वर्षा में होता है, तो अम्ल वर्षा में होता है सल्फ्यूरिक अम्ल या नाइट्रिक अम्ल, तो ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। अम्ल वर्षा होती है जब जल पर्यावरणीय प्रदूषक से संयोग करता, जैसे आपका हो जाएगा SO2 तथा SO3। ये सब ध्यान रखिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऊपर से हम दिखा देते हैं, थोड़ा साफ नहीं दिखाई दे रहा था, तो ये ध्यान रखना है। और मैंने groupd के लिए लगातार biology का सेशन लिया हूं, तो सारे वीडियो को आप देख जाइएगा प्लेलिस्ट के अंदर में, तो सारे वीडियो आप कवर कर लीजिए, आपका एग्जाम 100% क्रैक होगा। और छोटा वीडियो बट बेहतरीन वीडियो है, आप लोग सारे लोग देखें। तो पांचवा है आपका संयुग्मक यानी को इनोगैमेट पाया जाता है, तो कहाँ पाया जाता है? तो ये राइजोपस में। लाइकेंस बहुत संवेदनशील होती है, क्यों, किसके लिए? तो ये होगा SO2 और CO के लिए। तो ये सब जितने भी क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चन जो आपको इंपॉर्टेंट लगे कॉपी में नोट करें, जो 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 छूट छूट रहा है पॉइंट वो सारे पॉइंट को कवर अप करें, क्योंकि groupd में भी आप लोग को सारे क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। गैसोहॉल पर्यावरण मित्र ईंधन है जो डैश के मिश्रण से बनता है, पेट्रोल तथा इथेनॉल। क्या हो जाएगा? गैसोहॉल, पेट्रोल एवं इथेनॉल। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। निम्न में से कौन सी गैस वायु को प्रदूषित नहीं करती? तो याद रखिएगा वैसे कार्बन डाइऑक्साइड गैस वायु को प्रदूषित नहीं करती है, लेकिन यहाँ, यहाँ पे, यहाँ पे दिख रहा है कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस भी इसका आंसर दिया हुआ, तो इसका आंसर होगा नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैस वायु को प्रदूषित नहीं करती, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड भी गैस को, वैसे कार्बन डाइऑक्साइड गैस भी थोड़ा बहुत जरूर करता है, तो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड इसके अकॉर्डिंग दिया हुआ, ठीक है। ग्रीन हाउस प्रभाव के क्या कारण है? तो ग्रीन हाउस प्रभाव के कारण हमारा जो है पृथ्वी का तापमान बढ़ रहा है, और पृथ्वी का तापमान बढ़ेगा तो जितने भी जमी हुई बर्फ है वो पिघल जाएगा, और पिघल जाएगा तो हमारा पृथ्वी डूब जाएगा। आगे बढ़ते हैं, दसवां नंबर, निम्नलिखित में कौन सा पदार्थ जल में नहीं घुलता है? तो आपका हो जाएगा तेल। तेल जो है वो आपका नहीं घुलता है क्योंकि तेल अघुलनशील होता है और ये पानी पे मतलब क्या बोलते हैं ऊपर आ जाता है। निम्नलिखित में कौन सा साधारणतः वायु प्रदूषक नहीं है? तो कौन सा तो वायु प्रदूषक नहीं है? तो हाइड्रोकार्बन वायु प्रदूषक नहीं है। लेकिन जहां तक मुझे लगता है, पता नहीं ये सबका आंसर, लेकिन आप लोग प्लीज ये बुक के अकॉर्डिंग अभी आप लोग कीजिए, क्योंकि प्लेटफॉर्म एकदम बेहतरीन बुक माना जाता है और इसी में आंसर दिया हुआ है, इसका आंसर होगा हाइड्रोकार्बन। क्लाइमेट शब्द किस भाषा से लिया गया? तो क्लाइमेट शब्द जो है ग्रीक भाषा से लिया गया है। और एक चीज और बता दें कि जितने भी क्वेश्चन है, अगर एक दो गलत भी हैं तो 100% आप नहीं ला सकते, लेकिन फिर भी एकदम ऑथेंटिक रखिए और मेहनत कीजिए और सारे चीज़ों को कवर अप करते जाइए और अपने आप पे निगेटिव थॉट कभी मत लाइए। निगेटिव थॉट वाले ही जीवन में आगे नहीं बढ़ पाते हैं। तो अम्ल वर्षा वास्तव में मिश्रण है, तो सल्फ्यूरिक अम्ल एवं नाइट्रिक अम्ल का ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट हो जाएगा। वायु में सल्फर डाइऑक्साइड द्वारा प्रदूषण का सूचक है, तो इसका आंसर होगा लाइकेन। धूम्रपान से शरीर में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है क्योंकि रक्त में ऑक्सीजन तत्व की कमी हो जाती है। निम्न में से कौन सा वायु प्रदूषक का घोतक है? तो वायु प्रदूषक का घोतक कौन है? लाइकेन। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और कुछ डिटेल भी चीजें आप यहाँ पे देख सकते हैं नीचे में, और वो वीडियो के अंदर आप देख सकते हैं। अगर नहीं सुनना है तो आप वहाँ पे देख करके भी आप नोट कर सकते हैं। समुद्र में पादप कितनी गहराई तक प्रतिबंधित होते हैं? तो हो जाएगा 200 एम। क्या हो जाएगा? 200 एम। ध्यान रखिएगा, 200 एम मतलब 200 मीटर। कार्बन डाइऑक्साइड के वातावरण में लोगों की मृत्यु हो जाती है क्योंकि इसमें ऑक्सीजन नहीं मिल पाती। ध्यान रखिएगा, ऑक्सीजन नहीं मिल पाती। निम्न में से कौन सा जैव विविधता को दुष्प्रभावित करता है? उपयुक्त सभी, यानी पर्यावरण प्रदूषण, महासागर का अम्लीभवन, जलवायु परिवर्तन। जनसंख्या में भारी वृद्धि में कौन सी समस्या पैदा हुई है? तो ये हो जाएगा उपयुक्त सभी, वायुमंडलीय CO2 का बढ़ता हुआ स्तर, वैश्विक तापन, प्रदूषण स्तर में वृद्धि, उपयुक्त सभी। आगे बढ़ते, यदि विश्व के सभी पादप मर जाते हैं तो सभी पशु भी इसकी कमी के कारण मर जाएंगे, तो हो जाएगा भोजन। क्या आंसर हो जाएगा? भोजन। आगे बढ़ते, यदि एक जीवाणु कोशिका प्रति 20 मिनटों में विभाजित होती है तो 2 घंटे में कितने बैक्टीरिया बनेंगे? तो 64 बैक्टीरिया बनेंगे। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में कौन सा, कौन सी बीमारी वायु प्रदूषण के कारण नहीं होती या बढ़ती? तो ये हो जाएगा आपका निमोनिया। ध्यान रखिएगा निमोनिया। तो बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ये सब क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं, जब आंख में धूल पड़ जाती है तो कौन सा भाग सूज कर लाल हो जाता है? तो आपका आंसर हो जाएगा दृष्टि पटल, यानी दृढ़ पटल यहाँ पे दिया हुआ है। वनस्पति इनके अवशोषण में प्रभावी होती है, तो इसका आंसर होगा प्रदूषक गैसें। आगे बढ़ते, लाइकन सबसे अच्छे सूचक है तो किसका? वायु प्रदूषण के। राष्ट्रीय इंजीनियरिंग शोध संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये हो जाएगा पूना, लखनऊ, नागपुर में। सॉरी, तो आंसर हो जाएगा नागपुर में। ध्यान रखिएगा, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया यहाँ पे। भूमिगत जल को प्रदूषित करने वाले यानी दूषित करने वाले अजैविक प्रदूषक नॉन बायोटिक पॉल्यूटेंट कौन है? तो ये हो जाएगा आर्सेनिक। निम्नलिखित में कौन सा एक प्रवाल विरंजन का सबसे अधिक प्रभावी कारक है? सागरी जल के सामान्य तापमान में वृद्धि। निम्नलिखित में कौन जैव निम्नीकरणीय नहीं है? तो हो जाएगा चांदी का पत्थर, बहुत इंपॉर्टेंट है चांदी का पत्थर। निम्नलिखित में कौन सा एक कार्बनिक जैव उर्वरक है? तो ये इसका आंसर होगा वर्मी कंपोस्ट। वह जीव कौन सा है जो वायु प्रदूषण को मॉनिटर करता है? तो ये हो जाएगा लाइकेन। धान के खेतों में कौन सी गैस मुक्त होती है? तो धान के खेतों में मीथेन गैस मुक्त होती है। कौन सी गैस पादप गृह प्रभाव के लिए मुख्य रूप से उत्तरदायी होता है? तो ये हो जाएगा CO2।
आगे है वे सूक्ष्म श्वसन कण जो मानवों मनुष्यों द्वारा सब श्वास लेने के लिए वायु की गुणवत्ता को कम करते हैं, किस श्रेणी में रखे जाते हैं? तो ये हो जाएगा पीएम टू पॉइंट फाइव। अजैव निम्नकरणीय अपशिष्ट से छुटकारा पाने का सर्वोत्तम हल क्या है? तो पुनर्चक्रण। वर्मी कंपोस्टिंग किससे की जाती है? तो हो जाएगा कृमि। यदि अपशिष्ट पदार्थ पीने के पानी के स्रोत को दूषित कर दें तो निम्नलिखित में कौन सी बीमारी फैल जाएगी? तो हो जाएगा टाइफाइड। बहुत इंपॉर्टेंट है। निम्न में से कौन सा जैव निम्नकरणीय है? तो ये हो जाएगा चमड़े का बेल्ट। छाल वल्क पर उगने वाली कवकों को किस प्रकार कहा जाता है? तो ये हो जाएगा वल्कवासी। निम्नलिखित सामान्यतः निम्नलिखित में कौन सा कैंसर का कारण नहीं है? तो हो जाएगा ट्रांसमिशन। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा जल प्रदूषण का कारण नहीं है? तो हो जाएगा आपका सी नंबर, तट पर मछली पकड़ना, ये जल प्रदूषण का कारण नहीं है, बाकी सभी हैं। आगे बढ़ते हैं, हठीले कार्बनिक प्रदूषणों का परिवहन ज्यादातर डैश द्वारा किया जाता है, तो ये हो जाएगा हवा और पानी। टेबल दानेदार चीनी सामान्यतः डैश के रूप में जाना जाता है, तो ये हो जाएगा सुक्रोज। और सुक्रोज के बारे में यहाँ पे बहुत सारी चीजें दिया हुआ है। बायोगैस, बायोगैस बायोमास से किस प्रक्रिया के माध्यम से उत्पन्न होती है? तो हो जाएगा अवायवीय सब किण्वन, अवायवीय किण्वन। तो ये आज के वीडियो में आप लोगों ने देख पाया कि प्रदूषण और प्रदूषण के स्रोत, ये सभी चीजें देख पाए। तो आज के वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में फिर बात करेंगे। और लगातार हम वीडियो ला रहे हैं biology के लगभग सारे सेशन को लगभग कंप्लीट कर चुके हैं, तो सारे वीडियो को देखें और कवर अप करें और लगातार सेट प्रैक्टिस करें, क्योंकि ठान लिए कुछ करने का तो नहीं रुक जाने का। Thank you very much. लगातार वीडियो को देखें, प्यार दें और शेयर कर दें। Thank you.